नमस्कार मैं आपके साथ अंजना और आप देख रहे हैं RPS समाचार आए शुरुआत करते हैं आज की खास ख़बर से बिजनोर में गुलदार ने फिरली एक बच्चे की जान परिवार में मचा कोहराउं जन पर बिजनोर के अफजलगड के गाओं माननगर शापूर जमाल मार्ग पर गुलदार ने ब्रिस्पतिवार के शाम दुकान से सामान लेकर घर लोट रहे बच्चे पर हमला कर दिया धांपूर के निजी अस्पताल में बच्चे की मौत हो गई गुलदार के हमले से इस साल में यह सोलवी मौत है शापूर जमाल निवासी संजब परीवार के साथ माननगर के समीप रहते हैं ब्रिस्पतिवार के शाम उनका दस वर्सिय पुत्र नैतिक और फो नन्नू गाउ में सड़क पार इस्थित एक परचून की दुकान से सामान खरीजने के लिए गया था लोटी समय गुलदार ने उस पर हमला कर दिया और उठा कर ले जाने का प्रियास किया मौके पर मौजूद ग्रामिणों ने शोर मचाय तो गुलदार बच्चे को छोड़ कर जंगल में भाग गया परिजन जक्मी हालत में बच्चे को भूध पुरी इस्थित निजी चिकिस्सक के यहां ले गए चिकिस्सक ने बच्चे की गंबेर हालत के चलते हायर सेंटर रेफर कर दिया परिजन उसे धांपूर के अस्पताल में ले गए जहां चिकिस्सकों ने उसे मुरत गोचित कर दिया बेजनर से सेफ मनसूरी की रिपोर्ट हमारी वीडियो को लाइक कर चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूले इस वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है कमेंट सेक्षन में जरूर बताएं